Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ ऐसे spotting errors जो इस समय सभी competitive exams में पूछे जा रहे हैं। 15 बेस्ट स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस मैंने इसमें लिए हैं और ये सभी SSC exams और सभी BANKING exams और दूसरे सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, एक ये क्वेश्चन है और इसको देखते हैं। The sun whose ray give life to the earth was venerated as God by our ancestor. मतलब सन जिसकी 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 जो किरणें हैं वो हमारी अर्थ को लाइफ देती हैं, उसको वेनिरेट किया गया, उसको रिस्पेक्ट दिया गया एज ए गॉड। किसके द्वारा? हमारे एंसेस्टर्स के द्वारा, हमारे जो पूर्वज थे उनके द्वारा सन को एक पवित्र चीज, एक रिस्पेक्टेड चीज माना गया। ठीक है, अब देखिए सन की जो किरणें निकलती हैं वो एक किरण नहीं निकलती कभी भी, सन की रेज होती हैं। या तो हम सन्स रेज बोल सकते हैं या रेज ऑफ the सन बोल सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए सन के साथ हम कभी भी रे वर्ड का यूज नहीं करेंगे, हम करेंगे रेज। ठीक है, तो सबसे मेजर जो मिस्टेक्स है मिस्टेक है वो यहीं पर है, इसमें ए में इसमें मिस्टेक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ए, ए में इसमें मिस्टेक है। चलिए आगे हम देखते हैं, our soldiers were better trained than that of enemies. अब देखिए ये भी एक काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि हमारे सोल्जर जो थे वो बेटर ट्रेंड थे एनिमी के सोल्जर से। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये लिखा हुआ है that of. That of का मतलब है कि यहाँ पर हम दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं, हमारे सोल्जर्स और एनिमी के सोल्जर्स। हम अपने सोल्जर्स को एनिमी से कंपेयर ना करते हुए हम अपने सोल्जर्स को एनिमी के सोल्जर से कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर ये that of का यूज हुआ है। अब यहाँ पर या तो आप ये बोल सकते हैं कि our soldiers were better trained than than enemies soldier, ऐसे भी बोल सकते हैं एपोस्ट्रोफी एस लगा के, और एनिमीज सोल्जर अगर नहीं बोल रहे हैं तो that of enemies बोल सकते हैं। लेकिन चूंकि यहां पर सोल्जर्स जो है ये प्लूरल है, इसलिए that of का प्लूरल वर्जन यहां पर आपको यूज करना होगा। That of का प्लूरल वर्जन जो है वो है those of. ठीक है, that of आता है सिंगुलर के लिए, लेकिन लेकिन सोल्जर्स प्लूरल है, इसलिए that of का प्लूरल वर्जन यहां हम यूज करेंगे। ठीक है, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। आगे हम देखते हैं, if it were possible to get near when one of the volcanic eruptions take place we should see a grand sight. मतलब यदि ये पॉसिबल होता वोल्केनिक इरप्शंस, जो ज्वालामुखी निकलते हैं, जिस समय ज्वालामुखी होता है और उस समय हम उसके पास अगर जा सकते तो हम एक बहुत बेहतरीन ग्रैंड साइट, मतलब एक बहुत अच्छा नज़ारा हम देख सकते थे। ये सेंटेंस का मतलब है, लेकिन इसमें मिस्टेक कहाँ है, इसमें ग्रामर की मिस्टेक कहाँ पर है, ठीक है। अब देखिए वन ऑफ जो होता है, वन ऑफ के बाद जो नाउन आएगी वो प्लूरल में आएगी। वन ऑफ के बाद जो नाउन आएगी वो प्लूरल में आएगी, लेकिन इसके बाद जो वर्ब आती है वो सिंगुलर में आती है। ऐसा क्यों? क्योंकि वन जो होता है सिंगुलर होता है, वन का मतलब है सिंगुलर, लेकिन वन ऑफ द के बाद जो नाउन आएगी वो प्लूरल में आएगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में से हम किसी एक चीज़ को हम सिलेक्ट करते हैं। हम एक चीज़ में से एक को सिलेक्ट नहीं करते हैं, हम चार या पाँच या दस चीज़ों में से एक को सिलेक्ट करते हैं। इसलिए हम बोलेंगे one of the students, one of the teachers, one of the books. तो उसी तरीके से यहाँ पर इरप्शंस तो सही है, यानी नाउन तो सही है, लेकिन इसके बाद जो वर्ब आएगी यहाँ पर ये सिंगुलर में आएगी। टेक्स प्लेस, सिंगुलर वर्जन इसका क्या होगा? टेक्स प्लेस। तो सी यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर है। पूरा वीडियो क्लास देखिए एंड तक, इसमें मैंने 15 बेस्ट क्वेश्चंस दिए हैं और सारे क्वेश्चंस आपके लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे। The aircraft was overloaded, there was something wrong of, देखिए हम बोलते हैं what is wrong with you, आपके साथ क्या गलत है या क्या मामला है, ठीक है। तो रॉन्ग के साथ हम ऑफ नहीं लगाते, रॉन्ग विद बोलते हैं हम, what is wrong with you, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस इस समय ट्रेंड में है सभी competitive एग्जाम में, जिसमें प्रपोजिशन सेंट्रिक क्वेश्चंस रहते हैं। देखिए इसमें प्रपोजिशन की एक बहुत माइनर सी मिस्टेक है, ठीक है, या आर्टिकल की कभी कभी बहुत माइनर सी मिस्टेक होती है। यानी क्वेश्चन आपको जो दिया जाएगा BANKING में, SSC में, थोड़ा सा बड़ा होगा, चार या पांच लाइन का होगा, लेकिन उसमें जो एरर होगी वो बहुत सटल और बहुत माइनर सी मिस्टेक होगी, ठीक है। तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं, a thorough inquiry of the misappropriation of funds. देखिए ये जो टर्म है मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स, ये BANKING में यूज होता है। मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स का मतलब है कि जो आपको पैसा दिया गया है, जिसके लिए आपको ट्रस्टी बनाया गया है कि आप इस पैसे को सही तरीके से यूज़ करिए, उसमें उसमें घोटाला किया गया है, उसको गलत तरीके से यूज़ किया गया है, उसको हम बोलते हैं मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स। अब देखिए यहाँ पर इंक्वायरी में एक्चुअली दो वर्ड होते हैं, एक में आई आता है और एक में ई आता है। जिसमें आई आता है वो इन्वेस्टिगेशन के लिए होता है, और जिसमें ई आता है वो उस पूछताछ, जैसे रेलवे में पूछताछ होती है उसके लिए वो इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इंक्वायरी वर्ड तो यहाँ पर सही है क्योंकि इन्वेस्टिगेशन के लिए यूज हुआ है, लेकिन यहाँ पर इंक्वायरी, इंक्वायर इनटू हम बोलते हैं, इंक्वायर ऑफ नहीं बोलते। A thorough inquiry, a thorough inquiry into the misappropriation of funds. तो यहाँ पर हम ऑफ ना बोलते हुए इनटू बोलेंगे और ए इसमें आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं, while travelling by a train on a cold winter night. अब देखिए ये सेंटेंस काफ़ी लंबा है। While travelling by a train on a cold winter night, cold winter night में जिस समय एक व्यक्ति ट्रैवल कर रहा था उस समय argument rose between two passengers, दो पैसेंजर्स के बीच में एक आर्ग्यूमेंट पैदा हुआ, एक बहस छिड़ गई दोनों दो पैसेंजर्स के बीच में, ठीक है, ये इसका मतलब है। लेकिन यहाँ पर देखिए बाय अ ट्रेन हम नहीं बोलते क्योंकि ये ये फिक्स फ्रेजेस होते हैं, ठीक है, by car, by air, by train, by bus, ये फिक्स फ्रेजेस होते हैं, इसलिए बाय अ ट्रेन हम नहीं बोलेंगे, बाय ट्रेन बोलेंगे इसमें। तो ए इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं I can not find where has he gone. देखिए ये भी एक काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। I can not find, देखिए वेयर हैज़ ही गॉन, ये सेंटेंस पैटर्न लगा दिया है यहाँ पर। अगर ये अगर ये क्वेश्चन होता तो यहाँ पर फिर क्वेश्चन मार्क होता, लेकिन ये सेंटेंस पैटर्न नहीं है, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, इसलिए हैज़ ही ना बोलते हुए यहाँ पर हम बोलेंगे ही हैज़, यानी ही इसमें यहाँ पर आएगा और हैज़ इसमें इधर आएगा। बहुत अच्छा सेंटेंस है ये, ये अक्सर पूछा जाता है, पर्टिकुलरली SSC एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। नेक्स्ट हम देखते हैं if I was the prime minister of India I would work wonders. देखिए एक होता है रियल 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 सिचुएशन और एक होती है अनरियल सिचुएशन, ठीक है। तो आई के साथ वॉज तो इसमें सही लगा हुआ है, लेकिन ये रियल सिचुएशन के लिए है। लेकिन यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता तो मैं बहुत आश्चर्यजनक काम करता, I work I will work wonders. लेकिन ये अनरियल सिचुएशन है, एक आम आदमी इसमें ऐसा बोल रहा है, इमेजिनरी सिचुएशन है। इसलिए इमेजिनरी सिचुएशन के लिए हम सभी प्रोनाउंस के साथ, चाहे यहाँ पर आई हो या ही हो या कुछ भी हो, उसके साथ हम वर का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये रियल नहीं है। अगर रियल हम लगाते हैं तब हम ये वॉज और वर का प्रयोग प्रोनाउन के अकॉर्डिंग करते हैं, लेकिन चूंकि ये रियल नहीं है इसलिए हम केवल एक हेल्पिंग वर्ब वर का प्रयोग करते हैं इस तरह की सिचुएशंस में। नाइन्थ हम देखते हैं despite the pills which are available many people still have no sleeping. मतलब दवाइयाँ लेने के बावजूद, पिल्स और गोलियां लेने के बावजूद जो कि मार्केट में अवेलेबल है, काफ़ी सारे लोगों को अभी भी नींद की समस्या है। देखिए नो, जैसे हम बोलते हैं आई हैव नो कार, तो यहाँ पर नो के बाद नाउन फॉर्म लगाना सही होगा, ठीक है। तो इसका नाउन फॉर्म स्लीप लगाना यहाँ पर सही होगा, ना कि स्लीपिंग। स्लीपिंग भी हालांकि जेरेंड फॉर्म में इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन प्योर नाउन फॉर्म यहाँ पर चाहिए, तो इसलिए स्लीप कहना यहाँ पर सही होगा, ठीक है। जैसे किसी व्यक्ति को नींद नहीं आती है, नींद की प्रॉब्लम है, तो हम उसको स्लीप प्रॉब्लम बोलते हैं या प्रॉब्लम इन स्लीप, ठीक है। तो स्लीपिंग ना कहते हुए नो के बाद यहाँ पर नाउन वर्जन इसमें लगाना पड़ेगा, still have no sleep. C इसमें सही आंसर आपका होगा।
अब देखिए एक ये सेंटेंस है, if you will buy one shirt at the regular price we would have received. देखिए इसको तो आप आसानी से समझ सकते हैं कि ये कंडीशनल सेंटेंस है, ठीक है। इसमें वुड हैव के साथ यहाँ पर थर्ड फॉर्म लगा हुआ है और चूंकि इसमें वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगा हुआ है इसलिए इफ़ वाला जो पार्ट है यहाँ पर हम हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर इफ़ यू हैड बॉट ऐसे इस्तेमाल करेंगे, इसमें ए इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं neither of the two candidates who had applied for the admission to chemical engineering department were eligible for a scholarship. काफ़ी अच्छा ये सेंटेंस है। देखिए ग्रामर के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, इंग्लिश ग्रामर के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, उनको केवल रटने से काम नहीं चलता है, उनका एप्लीकेशन आपको आना चाहिए। यहाँ पर नीदर और नॉर का एप्लीकेशन पूछा जा रहा है। देखिए नीदर और नॉर जो हो, होता है, नीदर या ईदर जो होता है उसको हम सिंगुलर यूज़ करते हैं, तो इसलिए सिंगुलर के साथ, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यहाँ पर वर्ब का प्रयोग हम नहीं करेंगे, यहाँ पर हम यूज़ करेंगे वॉज, ठीक है। तो ये नीदर और ईदर का एप्लीकेशन है इस सेंटेंस में, वो पूछा गया है, तो वॉज का इस्तेमाल इसमें हम करेंगे। The beautiful surrounding of the hill station enchanted every one of us, मतलब वहाँ की जो सराउंडिंग्स थी, देखिए इसमें दो वर्ड होते हैं, एक होता है सराउंडिंग और एक होता है सराउंडिंग्स, दोनों में क्या अंतर है? जैसे मैं यदि मैं बोलूँ सराउंडिंग विलेजेस मतलब आसपास के गांव, तो सराउंडिंग हम एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं, सराउंडिंग्स नाउन की तरह हम यूज करते हैं। तो ऑफ से पहले यहाँ पर नाउन ही आ सकती है, ध्यान दीजिए इसमें, ये काफ़ी अच्छा मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। यहाँ पर ऑफ से पहले यदि कोई चीज़ है, जैसे जैसे बुक ऑफ राम, तो ऑफ से पहले नाउन ही आएगी, यहाँ पर ऑफ से पहले नाउन ही आएगी। अब सराउंडिंग का नाउन फॉर्म क्या है? सराउंडिंग तो एडजेक्टिव है, सराउंडिंग का नाउन फॉर्म जो है वो है सराउंडिंग्स, ठीक है, सराउंडिंग्स। तो यहाँ पर हम बोलेंगे सराउंडिंग्स, ए इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं the cause of the sudden explosion. देखिए यहाँ पर भी ऑफ से पहले कॉज का प्रयोग हुआ है। The cause of the sudden explosion in the aircraft hadn't been discovered till today. देखिए यहाँ पर एक कीवर्ड है टुडे, अभी तक इसको डिस्कवर नहीं किया गया है। अभी तक का मतलब है कि टुडे जो वर्ड है ये इंडिकेट करता है प्रेजेंट को, इसलिए हैडंट बीन हम इस्तेमाल इसमें नहीं कर सकते, इसमें हम हैवंट बीन इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि टुडे प्रेजेंट का प्रेजेंट को इंडिकेट कर रहा है, इसलिए इसमें हम हैव नॉट बीन का इस्तेमाल करेंगे। तो सी इसमें आपका सही सही इसमें आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं the ground outside the village abounding with snakes the enemies of mankind is soft and marshy. इसका जो रियल सब्जेक्ट है वो ग्राउंड है, और ग्राउंड को हमने मॉडिफाई किया है इस प्रेजेंट पार्टिसिपल से कि बाहर जो ग्राउंड है वो स्नेक से भरा हुआ है और वो मैनकाइंड का एनिमी है। तो कॉमा लगा के दो बार हमने इस ग्राउंड को मॉडिफाई किया है, एक बार प्रेजेंट पार्टिसिपल के द्वारा और एक बार यहाँ पर इस फ्रेज के द्वारा। तो ये सेंटेंस सही है, इसमें कोई गलती आ, नहीं है। ये बैंक पीओ में पूछा गया है ये सेंटेंस, काफ़ी अच्छा ये सेंटेंस है। नेक्स्ट हम देखते हैं, we had heard the engine roar as the plane began to move and we saw the people on the ground waving goodbye. इसमें आप एक चीज़ देखिए, जब प्लेन स्टार्ट होता है तो उसके बाद इंजन की आवाज़ आती है। प्लेन के स्टार्ट होने से पहले आप इंजन की आवाज़ नहीं सोच सकते। प्लेन पहले स्टार्ट होगा उसके बाद इंजन की आवाज़ आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज़ करना इसमें गलत होगा। ठीक है, पास्ट परफेक्ट तो हम वहाँ पर यूज़ करते हैं जब एक काम खत्म हो चुका था फिर दूसरा शुरू हुआ है। तो इसमें तो प्लेन पहले स्टार्ट होगा उसके बाद इंजन की आवाज़ आएगी इसमें। तो हेड इसमें गलत है, we heard the engine roar ऐसे हम बोलेंगे। इसमें दो तरीके के पैटर्न होते हैं। यहाँ पर हम रोरिंग भी बोल सकते हैं लेकिन उसका अर्थ अलग निकलता है, रोर का अर्थ अलग निकलता है। यदि वी वन हम लगाएंगे तो उसका अर्थ अलग निकलता है और I N G form लगाते हैं तो उसका अर्थ अलग निकलता है। जैसे यदि मैं बोलूँ कि I saw him crossing the road या I saw him crossing the bridge, ठीक है, तो यदि आप क्रॉसिंग बोलते हैं तो इसका मतलब कि आपने उसको क्रॉस करते हुए देखा, जब वो बीच में था तब आपने उसको देखा। और I saw him cross the road इसका मतलब शुरू से लेके आखिरी तक देखा। तो ए इसमें आपका सही आंसर इसमें होगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसमें 15 सेंटेंसेस मैंने लिए हैं, हाईली यूजफुल ये सेंटेंसेस हैं। कोई भी सेंटेंस यदि आपको समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए और इस वीडियो क्लास को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस वीडियो क्लास को देख सकें। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.